पानी से करो बिना मेहनत वज़न कम। बढ़ता हुआ वज़न लगभग पूरी दुनिया के लोगों के लिए एक प्रॉब्लम है और लोग अपने वज़न को कम करने के लिए डाइट और कसरत पर लगे रहते हैं, लेकिन पानी की इंपॉर्टेंस को भूल जाते हैं और इसीलिए वज़न भी कम नहीं कर पाते। जी हाँ, आज हम पानी के बारे में ही बात करने वाले हैं और आज हम आपको पानी से जुड़ी पाँच ऐसी tips बता रहे हैं जिसकी मदद से आप बिना कुछ किए ही आसानी से अपना वज़न कम कर सकते हैं। हो सकता है इनमें से कुछ tips आपके लिए नई ना हो, लेकिन कुछ tips पूरी तरह से नई होंगी, तो video को पूरा ज़रूर देखिएगा और हम आपको हर टिप या बात का कारण भी बताएँगे, तो उसे भी समझिएगा ताकि आप हमारी टिप को पूरे दिल से फॉलो कर पाएँ। हम आपके लिए ऐसी ही शानदार tips लेकर आते रहते हैं जो कि बिना मेहनत ही आपका वज़न कम करने में आपको योगदान देती हैं। तो हमारे चैनल हेल्थ एंड जॉय को सब्सक्राइब करके बेल का बटन ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि आप कोई भी video कभी भी मिस ना करें। पानी से जुड़ी पहली टिप है सुबह उठकर कम से कम दो गिलास पानी पीना। हमें यकीन है आपने इस बात को पहले भी सुना होगा, लेकिन ये क्यों करना है शायद आप नहीं जानते होंगे। देखिए क्या होता है कि जब आप रात भर की नींद लेने के बाद सुबह जागते हैं तो आपने जितनी देर नींद ली है उतनी देर में कोई पानी नहीं पिया। अलबत्ता आप उठकर बाथरूम ज़रूर गए होंगे और फिर आकर सो गए होंगे। और इसी बीच हमारे शरीर से सांसों के ज़रिए, बाथरूम के ज़रिए, पसीने के ज़रिए पानी निकलने की प्रक्रिया चलती रहती है। साथ ही हमारा शरीर भी पानी का इस्तेमाल करता ही है और इस सब की वजह से हमारे शरीर में पानी की कमी होने लगती है। और पानी की कमी का एक बड़ा नुकसान ये भी है कि हमारी बॉडी का मेटाबॉलिक रेट कम हो जाता है। मतलब हमारे शरीर की खाने या ऊर्जा को जलाने की प्रोसेस बहुत ही धीमी हो जाती है। पानी की कमी होने पर हमारा शरीर प्रोटीन को हजम नहीं कर पाता और इस वजह से फैट बढ़ता है। साथ ही हमारा शरीर पानी को बचाने की कोशिश करने लगता है और इसीलिए कई बार आपको सुबह मोशन बनता ही नहीं है, क्योंकि उसमें भी शरीर पानी को खोता है। लेकिन जब आप सुबह सुबह उठकर एक दो गिलास पानी पी लेते हैं तो आपके शरीर में पानी की कमी दूर हो जाती है और आपका शरीर पानी को बाहर भी निकाल सकता है और आपकी बॉडी की मेटाबॉलिक प्रोसेस तेज़ हो जाती है, जो कि आपके वेट लॉस को हेल्प करती है। इसलिए पानी से जुड़ी पहली टिप को फॉलो करिए और हर सुबह दो गिलास पानी ज़रूर पीजिए। पानी से जुड़ी दूसरी टिप है पानी की भूख को पहचानिए। अब आप कहेंगे कि ये पानी की भूख क्या होती है, तो हम आपको समझाते हैं। देखिए, जो आपको ब्रेकफास्ट, लंच और डिनर के बीच में भूख लगती है ना, वो असल में पानी की भूख ही होती है, लेकिन हम उसे पहचान नहीं पाते और इसीलिए हम खाते रहते हैं और हमारा वज़न बढ़ता रहता है। अब आप कहेंगे भूख हमारी, पेट हमारा, तो आपको कैसे मालूम कि हमें पानी की भूख लगी है या खाने की? तो उसका जवाब भी आपको देते हैं। हमें यकीन है कि आप हमारे विकास चक्र के बारे में जानते ही होंगे और ये भी जानते होंगे कि हमने अपने विकास का बहुत बड़ा हिस्सा जंगलों में रहते हुए बिताया है और सिर्फ कुछ हज़ार सालों से ही हमारे पास बर्तन जैसे साधन हुए हैं। और आप ये भी जानते होंगे कि पानी हमारे जीवन के लिए ज़रूरी है और हमें प्यास लगती ही रहती है। अब आज के वक्त में अगर हमें पानी चाहिए तो हमने नल चालू किया और पानी मिल गया। लेकिन जब पहले हम जंगलों में होते थे, जब हमारे पास बर्तन नहीं थे, प्यास तो हमें तब भी लगती थी और उस समय लोग पानी ढूंढने नहीं जा सकते थे, तो वो ऐसे खाने को ढूंढते थे जिसमें पानी बहुत हो। उदाहरण के लिए आज के वक्त ककड़ी, तरबूज, पालक, पत्ता गोभी, ये इस तरह की जो भी सब्जियां हैं उनमें पानी काफ़ी अच्छा होता है और calories भी बहुत ही कम है। मतलब हमें प्यास लगती थी तब भी हमारे दिमाग को भूख लगने का सिग्नल जाता था। अब इसे हज़ारों साल की विकास प्रक्रिया के चलते हमें जब प्यास लगती है तो हमारा शरीर खाने की मांग करने लगता है। ऐसी हालत में अगर आप सिर्फ थोड़ा पानी पी लेते हैं तो आपको बहुत फ़ायदा मिल सकता है, आपकी भूख कम हो सकती है और आप वज़न को भी कंट्रोल कर सकते हैं। इसीलिए हम कहते हैं कि अपनी पानी की भूख को पहचानिए, इसे मिटाइए और आप आसानी से अपने वज़न को कम कर सकते हैं। पानी से जुड़ी तीसरी टिप है पर्याप्त मात्रा में पानी पीते रहना। जैसा कि हमने अभी आपको बताया कि जब आप पानी कम पीते हैं या आपके शरीर में पानी की कमी होती है तो आपकी बॉडी का मेटाबॉलिक रेट कम हो जाता है, आप खाने को हजम नहीं कर पाते और जब खाना ठीक से हजम नहीं होगा तो फैट तो बढ़ेगा ही। लेकिन अगर आप सही पानी पीते हैं तो न केवल खाना हजम होता रहेगा बल्कि आपका वजन कम करने में भी मदद मिलती है। साथ ही पानी से आपका शरीर फ्रेश और एक्टिव भी रहता है, जो कि आपको हेल्दी भी रखता है। इसीलिए हर दिन कम से कम तीन लीटर पानी ज़रूर पीजिए। वजन कम करने के लिए पानी से जुड़ी चौथी टिप है दिन में कम से कम दो बार नहाइए। ये एक फालतू बात लग सकती है, लेकिन एक यूनिवर्सिटी में खोजकर्ताओं ने पाया है कि जब आप दिन में दो बार नहाते हैं तो करीब 280 calories बर्न करते हैं। साथ ही आपकी बॉडी का ओवरऑल मेटाबॉलिक रेट भी तेजी से बढ़ जाता है, जो कि वेट लॉस के लिए काफ़ी मददगार होता है। मतलब वजन घटाना है तो दिन में दो बार नहाना आपके लिए एक अच्छा समाधान हो सकता है। और इस वक्त तो गर्मी का समय है, साथ ही दो बार नहाने से आपको बीमारियों से भी बचने में मदद मिलेगी, तो इस टिप को अपनाने में कोई नुकसान नहीं है। जो आखिरी टिप हम आपको बताने जा रहे हैं वो भी बहुत ही सिंपल है, लेकिन वजन घटाने में ये रामबाण साबित होती है। आपको करना सिर्फ इतना है कि हर बार खाना खाने के करीब 45 मिनट पहले एक गिलास पानी पी लीजिए और उसके बाद जब आप खाना खाएं तो करीब 30 मिनट तक पानी मत पीजिए। खाने से पहले पानी पीने से आपका पेट भरा रहेगा और आप कम खाएंगे। दूसरी तरफ जब आप खाने के 30 मिनट बाद तक पानी नहीं पिएंगे तो आपके पेट के डाइजेस्टिव जूस खाने को तेजी से हजम करने की प्रक्रिया को चालू कर देंगे और आपका वजन उससे भी कम होता रहेगा। पानी से मिलने वाले फायदों की लिस्ट हम काफ़ी लंबी भी कर सकते हैं, लेकिन अभी के लिए ये पांच फायदे ही काफ़ी हैं। और अगर आप इन पांच बातों को समझ लेते हैं तो पानी का इस्तेमाल करके आप आसानी से अपना वजन कम कर सकते हैं और ख़ुद को सेहतमंद बना सकते हैं। तो अब आप पानी से अपना वजन घटाइए, video को लाइक करिए और इसे शेयर करिए अपने सभी अपनों के साथ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का बटन ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि आप हमारे कोई भी video कभी भी मिस ना करें।